Everyone, this is Mayank Mahajan, welcome to my channel. अगर आपको maths की Chapterwise study करनी है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस करें ताकि आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन इजीली आती रहे। अगर आपको मेरी प्रीवियस वीडियोस देखनी है तो मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं। Now forward to next question, question number tenth. Determine if 25110 is divisible by 45। आपको बताना है क्या ये नंबर 45 से डिवाइड होता है या नहीं होता है। ठीक है, तो हमारे पास यहाँ पे हिंट भी दी हुई है कि हमारे पास 5 और 9 इसके कैसे नंबर हैं, को प्राइम नंबर्स हैं, तो हम इसकी डिविजिबिलिटी टेस्ट कर सकते हैं इन दो नंबर से भी। तो आप चाहो तो उन दोनों को डायरेक्टली डिवाइड करके देख लो ये हमारे पास डिविजिबल है कि नहीं, या हम क्या करेंगे इसका आंसर देखते हैं। इसका आंसर देखो, हमें बताना है कि 25110 45 से डिवाइड होता है या नहीं। तो अगर 45 के फैक्टर से अगर ये नंबर डिवाइड हो जाता है तो मतलब ये 45 से भी डिवाइड होगा। तो मैंने क्या कर लिया, 45 के फैक्टर लिख लिए, 5 9 से कितना होता है 45। तो मैं बारी बारी से देखूंगा, अगर ये 5 से डिवाइड हो गया नंबर और 9 से डिवाइड हो गया, दोनों से डिवाइड हो गया, तो मतलब 45 से भी ये डिवाइड होगा। तो पहले मैंने देखा ये 5 से डिवाइड होता है कि नहीं। तो क्या होता है, कभी भी लास्ट में हमारे पास डिजिट 0 या तो 5 आता हो तो हमेशा वो नंबर 5 से डिवाइड होता है। तो क्योंकि यहाँ पे लास्ट में 0 है नंबर के, तो ये 5 से डिवाइड होगा। तो हम क्या लिखेंगे, 25110 is divisible by 5 as 0 is at unit place. क्योंकि यूनिट प्लेस के ऊपर 0 है तो ये पक्का हमारे पास 5 से डिवाइड होगा। तो एक काम खत्म हो गया। आप देखना है ये 9 से डिवाइड होता है कि नहीं। तो कोई भी नंबर 9 से डिवाइड कब होता है, जब उसके डिजिट्स का सम 9 से डिवाइड हो जाता है। मतलब क्या होगा, हमें क्या करना होगा, इन सभी को प्लस करना पड़ेगा। सो 2 प्लस 5 प्लस 1 प्लस 1 प्लस 0 अगर हम करते हैं, सो 2 प्लस 5 हो गया हमारे पास 7, 7 प्लस 1 8, 8 प्लस 1 9, 9 प्लस 0 9। ठीक है, कभी भी कोई नंबर देखना वो 9 से डिवाइड होता है या नहीं, हम क्या करते हैं, इनको सिंपली प्लस कर देते हैं नंबर्स को, सॉरी डिजिट को, डिजिट को नंबर करके जो नंबर आता है अगर वो 9 से डिवाइड हो रहा है तो वो पूरा नंबर भी 9 से डिवाइड होगा। तो इनको प्लस करके 9 आया और 9 9 से डिवाइड हो जाता है, तो इसका मतलब क्या हो गया हमारे पास कि ये पूरा नंबर भी 9 से डिवाइड हो जाएगा। तो मैंने क्या लिखा, 25110 is divisible by 9 as sum of digits is divisible by 9। क्योंकि ये हमारे पास क्या हो रहा है, इसकी सम ऑफ डिजिट डिवाइड हो रहे हैं 9 से, तो ये 9 से भी डिवाइड हो जाएगा। तो अगर ये 5 और 9 से डिवाइड हुआ मतलब 45 से भी डिवाइड हो जाएगा। तो लास्ट में मैंने क्या लिख लिया, therefore the number must be divisible by 5 into 9 equal to 45। क्योंकि 5 और 9 से डिवाइड हो रहा है तो मतलब 45 से भी डिवाइड हो जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से हमारे पास टेंथ का आंसर कंप्लीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास है eleventh question, 18 is divisible by both 2 and 3। 18 2 और 3 दोनों से डिवाइड हो रहा है। It is also divisible by 2 into 3 equal to 6।
एटीन टू और थ्री दोनों से डिवाइड हो रहा है, अगर इन दोनों को मल्टीप्लाई करके जो नंबर आता है वो भी एटीन से डिवाइड हो जाता है, इतना हो गया। फिर क्या बोला है, similarly a number is divisible by both four and six. Similarly अगर कोई नंबर फोर और सिक्स से डिवाइड हो रहा है तो क्या हमारे पास can we say that the number also be divided by four multiply six equal to twenty four, if not give an example to justify your answer. So आपको बोला गया है कि जिस तरह से एटीन टू और थ्री से भी डिवाइड हो जाता था और सिक्स से भी डिवाइड हो जाता है, उसी तरह आपने बताना है क्या हमारे पास ट्वेंट, कोई नंबर फोर और सिक्स से भी डिवाइड होता है और साथ साथ ट्वेंटी फोर से भी डिवाइड होता है, तो क्या ये नंबर है कि नहीं है। अगर नहीं है तो आप इसको बताओ थ्रू एग्जाम्पल। तो इसका आंसर देखो। सो इलेवेंथ क्वेश्चन के आंसर में हम क्या लिखेंगे, देखो no number twelve is divisible by both. अब मैंने एक नंबर ले लिया ट्वेल्व, आपको बोला था कि कोई नंबर लो जो सिक्स और फोर से डिवाइड हो जाओ और ट्वेंटी फोर से नहीं होता हो। सो ट्वेल्व नंबर ले लिया मैंने, ट्वेल्व किससे डिवाइड होता है, सिक्स, आप सिक्स टू ज़ा ट्वेल्व होता है, फोर थ्री ज़ा ट्वेल्व होता है। सो ट्वेल्व एक ऐसा नंबर है जो सिक्स से भी डिवाइड होता है, फोर से भी डिवाइड, डिवाइड होता है, लेकिन क्या होता है हमारे पास ट्वेंटी फोर से ये नंबर डिवाइड नहीं होता है। आपको ये बोला था ना, तो what twelve is not divisible by twenty four. आपको बोला था एक ऐसा नंबर लो जो सिक्स से डिवाइड होता हो, फोर से डिवाइड होता हो, लेकिन ट्वेंटी फोर से डिवाइड नहीं होता हो। तो ट्वेल्व एक ऐसा नंबर है सिक्स और फोर से डिवाइड हो रहा है लेकिन ट्वेंटी फोर से डिवाइड नहीं हो रहा है। तो आंसर में हम क्या लिखेंगे, no number twelve is divisible by both six and four but twelve is not divisible by twenty four. तो हमारे पास ये इलेवंथ क्वेश्चन का आंसर था। सो लास्ट क्वेश्चन हमारे पास है twelfth question, I am the smallest number having four different prime factors, can you find me. आपको बोला गया है कि मैं सबसे छोटा नंबर हूँ और हमारे पास मेरे जो फैक्टर्स हैं हमारे पास वो कैसे हमारे पास डिफरेंट प्राइम फैक्टर्स हैं। अब देखो सबसे छोटा नंबर बनाना है और हमारे पास कैसे होने चाहिए, चार चार फैक्टर उसके प्राइम फैक्टर होने चाहिए और सारे होने चाहिए अलग अलग। तो इसके आंसर में देखो हमारे पास बोला था कि एक स्मॉलेस्ट नंबर बताओ जो हमारे पास क्या हो उसके प्राइम फैक्टर्स ही होते हैं और चारों हमारे पास अलग अलग हो। अब सबसे छोटा नंबर कैसे बनेगा, अगर मैं किन्हीं स्मॉलेस्ट चार प्राइम नंबर्स को मल्टीप्लाई करके कोई नंबर बनाऊं तो वो हमारे पास क्या होगा, सबसे छोटा नंबर बन जाएगा। तो टू थ्री फाइव सेवन क्या हो गए, छोटे चार प्राइम नंबर्स हो गए, सबसे स्मॉलेस्ट प्राइम नंबर्स हमारे पास ये चार हैं। तो अगर इन चारों को मल्टीप्लाई करके कोई नंबर आएगा तो वो सबसे छोटा नंबर होगा। तो hence the required number is, इनको मल्टीप्लाई करके जो आ गया वो आ गया टू हंड्रेड टेन। टू थ्री ज़ा सिक्स, सिक्स फाइव ज़ा थर्टी, थर्टी सेवन ज़ा टू हंड्रेड टेन। ठीक है, तो क्या बोला था, एक ऐसा नंबर स्मॉलेस्ट नंबर बताना है जिसके चारों फैक्टर्स क्या हो, प्राइम नंबर्स हो, चारों अलग हो और सबसे छोटा नंबर बनाना है। तो चारों प्राइम फैक्टर्स अलग अलग हैं और हमारे पास सबसे छोटे प्राइम नंबर्स हमने लिए और रिपीट नहीं करने हैं। तो सबसे स्मॉलेस्ट नंबर क्या आ गया हमारे पास, वो टू हंड्रेड टेन। सो हमारे पास ट्वेल्थ क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, साथ ही साथ थ्री पॉइंट फाइव एक्सरसाइज भी कंप्लीट हुई। सो नेक्स्ट एक्सरसाइज स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। अगर आपको इन क्वेश्चन से रिलेटेड कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। Till then thank you.